हेलो ब्रेंट्स मैं हुआ थुल सिंग और आप दिख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चानल आउचले विज्ञान की ओर दोस्तों आज किस वीडियो में हम लोग हैना स्टेडी करने वाली है वाटर के बारे में दोस्तों से पहले की वीडियो में हम लोगों ने हैना स्टेडी किया था वाटर के बारे में दोस्तों से वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आखिर वाटर किया है और आखिर वाटर हमारे लिए इतना ज़्यादा जरूरी क्यों है और हमारी बॉड़ी क्षिस्ट होता है वेना किस चीज की फॉर्म में निकलता है और आधर आधर के वाटर के बारे में चांग ना किसे दिरी की हम लोग हना आज गाज का वीडियो को स्थरू खरते है तो लेट्स इस defending Baser, like food, we need water to live, we need water for many activities Number 1, we need water to drink, Number 2, we need water to wash the floor Number 3, we need water to take a bath, Number 4, we need water to wash our utensils Number 5, we need water to cook our food And number 6, we need water to wash our clothes Plants and animals also need water Plants need water to grow and live So we should water the plants regularly Animals need water to drink and bath Many animals such as dolphins, whales, fish live in water Water is very useful Water is very useful, so we should not waste it Friends, now let me explain what it means Now I will tell you what it means What it means So let's see, it means that water is very important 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 Water is a lot of activities Water is a need Water is a lot of activities पानी की दरूवत पीने के लिए लिए होती है नमबर वाटर के दरूवत नहाने के लिए गुलब आप लोगों को है ना बरतं दुल्ने के लिए होती है जैसे कि कम लोगों को ना पानी की दरूवत सब्सक्राइब चैसे हैं ने लोगों के दरूवत कपड़ों को धुलें तो इसे निया पता चलता एक पानी लिए कितना जारा दरूरी है इसे हमें यह पता चल जाता है कि जो water अमारे लिए आना बहुत ही ज़ादा जरूरी है जो plants और animals होते हैं उनको भी आना पानी के जरूरत होती है मतलब कि जो पौदे और जानवर होते हैं उनको भी आना पानी के जरूरत होती है इसलिए दोस्ता हम लोगों को नियमित रूप से पानी देना चाहिए जो एनिमल्स होते हैं उनको भी आना पानी के दरुवत होती है ड्रिंक करने के लिए और बात करने के लिए अब देखिए दोस्तों बहुत सारे ऐसे एनिमल्स होते हैं जो कि आना पानी में ही रहते हैं जैसे कि डॉल्फिन्स है विल्स है फिस है और पिर बहुत सारे एनिमल्स होते हैं जो कि आना पानी में ही रहते हैं जरूरी है मतलब कि बहुत ही जारा जरूरी मतलब कि इसलिए पानी को बरबाद नहीं करना चाहिए सब्सक्राइब करना चाहिए तो दोस्तों करता हूं कि आप इन सभी चीज़ों के बारे में समझ चुके होगी तो दोस्तों अगर आपको वाटर के बारे में समझ चुके होगी तो अगली वीडियो को भी जरूर देखिए दोस्तों मैं अगली वीडियो में बताऊंगो वाटर की प्रॉपरिटीस के बारे में मतलग कि मैं अगली वीडियो में बताऊंगो प्रॉपरिटीस ओफ वाटर के बारे में तो दोस्तों अगर आप इन सभी चीज़ों के बारे में समझ चुकी है और प्लस अको हमारे वीडियो अच्छा लगाओ तो हमारे सैनल को लाइफ सब्सक्राइब और शेर कर दीजिए तो दोस्तों हम लोग मिलें के अपने अगले वीडियो में तब तब के लिए दोस्तों बाइबाइब और थैंक यू